दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आंखों की रोशनी कैसे बढ़ाएं। क्या आप भी अपनी आंखों की कम रोशनी की वजह से परेशान हैं और अपनी आंखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। इसके साथ ही आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए आपको क्या खाना है ये भी आपको बताएंगे। अगर आपकी आंखों की रोशनी कमज़ोर है और आपको इसके कारण कम दिखाई देता है तो आपको शारीरिक रूप से कोई कमज़ोरी भी हो सकती है। इसकी वजह से आपको बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। कई बार लोगों को लगातार काम करते करते ज़्यादा समय हो जाता है और फिर उनकी आंखें थक जाती हैं। इस कारण से उन्हें कम दिखाई देने लगता है। इस वजह से आंखें कमज़ोर पड़ जाती हैं और इससे आंखों में कई सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय बताएंगे जिसे फॉलो करके आप अपनी आंखों की देखभाल आसानी से कर सकते हैं। कई लोगों के मन में एक सवाल ज़रूर होता है कि आंखों की रोशनी कैसे तेज करें, क्योंकि दिन भर लैपटॉप, कंप्यूटर पर लंबे समय तक काम करते रहने की वजह से उनकी आंखें थक जाती हैं। लगातार काम करते रहने से आंखों पर बहुत गलत प्रभाव पड़ता है। इन सब क्षति को पूरा करने के लिए समय समय पर सही आहार लेना, ज़रूरी चीज़ों पर ध्यान देना आवश्यक है। लेकिन आज जो तरीके हम आपको बताएंगे वो बिल्कुल घरेलू हैं। इसमें योग, एक्सरसाइज आदि के बारे में आप जानेंगे। सबसे पहले तो अपनी आंखों को दिन में चार पांच बार तेज़ी से झपकाएं, फिर बंद करके तेज़ी से तीन चार बार खोलें। ऐसा दिन में रोज़ करें। घड़ी के कांटे के अनुसार अपनी आंखों को गोल गोल घुमाएं। ऐसा कम से कम पांच बार रोज़ करें। धनिए का रस बनाकर उसे बोतल में भरकर रखें और दो बार अपनी आंखों में रोज डालें। ये एक तरह का आई ड्रॉप है जो आंखों का चश्मा उतारने में काफ़ी फायदेमंद है। सुबह की ठंडी हवा से नेगेटिव लॉन्स पैदा होते हैं, जिससे आंखों को ठंडक मिलती है। सुबह उठकर रोज घूमने अवश्य जाएं ताकि आप भी स्वस्थ रहें और आपकी आंखें भी। चश्मा हटाने के लिए कपालभाति, अनुलोम विलोम, जलनेति प्राणायाम सुबह रोज करें। रोजाना पाँच से दस मिनट तक एक पेंसिल लेकर उसे अपनी आंखों के सामने करके अपना ध्यान उस पर केंद्रित करें। इस प्रक्रिया से आंखों का फोकस बढ़ता है और इसे तराकत भी कहते हैं। खाना खाने के साथ साथ सलाद जरूर खाएं, क्योंकि सलाद आपके पूरे शरीर के साथ साथ आपकी आंखों की रोशनी को भी तेज करता है। रात को सोते समय मिट्टी के बर्तन में त्रिफला को पानी में भिगोकर रखें और सुबह उस पानी को छानकर उससे अपनी आंखों को धो लें। इससे आंखों का चश्मा हटाने में बहुत लाभ मिलता है। आंखों का चश्मा हटाने के लिए खाने के साथ हर रोज एक आंवले का सेवन जरूर करें। ये शरीर में होने वाली बीमारियों को दूर रखता है और आंखों के लिए लाभदायक है। अखरोट के तेल से आंखों की हल्के हाथों से रोज मालिश करें। इससे चश्मे का नंबर कम होगा, आंखों में होने वाली खुजली से छुटकारा मिलेगा। आंखों का चश्मा हटाने में और उन्हें स्वस्थ और सुंदर रखने में विटामिन ए जरूरी है। इसलिए डाइट लेते समय ऐसी चीजों का सेवन करें जिनमें विटामिन ए की मात्रा अधिक हो। हर रोज दूध के साथ दस ग्राम इलायची और बीस ग्राम सौंफ मिलाकर पिएं। इस प्रक्रिया को लगातार करने से आंखों की सारी बीमारियां ठीक हो जाती हैं। अब आपको बताते हैं आई केयर फूड्स के बारे में। गाजर, आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए गाजर का जूस पीना बहुत अच्छा होता है और रोज एक गिलास गाजर का जूस पीने से आंखों का चश्मा भी इससे उतर सकता है। ये बहुत फायदेमंद है। मेवे का सेवन, आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए मेवे का सेवन करने से हाई विटामिन मिलता है, जो कि कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और सेलुलर मेम्ब्रेन को स्थिर बनाकर रखता है। बादाम दूध, कम से कम सप्ताह में तीन से चार बार बादाम वाले दूध का सेवन करें। इससे आंखों की बीमारी से लड़ने के लिए विटामिन ई मिलता है और इसमें आप चुटकी भर हल्दी भी मिला सकते हैं, जिसके कारण आपकी त्वचा में निखार आएगा। अंडे, अंडे का सेवन करने से amino acid, protein, sulphur, lectin, lutein और विटामिन बी मिलता है और सेल के काम में विटामिन बी बहुत ज़रूरी होता है। आंवला, आंवले का सेवन करने से काफ़ी फायदे हैं। इससे आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए आप डाइट में इसको ले सकते हैं और इसका मुरब्बा बनाकर भी खाया जा सकता है। ये भी आंखों के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर करें और इसके साथ साथ और इस प्रकार की बेहतरीन जानकारी हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।